हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti IAS के इंडेप्थ प्रोग्राम में। मैं हूं केवल आपके सामने। विवाद की स्थिति में आम सहमति बनाने के लिए समझौता करना पड़ता है। उसी प्रकार से जब बहुत सारे देशों के बीच में किसी खास बात को लेकर के विवाद होता है तो समझौता करना पड़ता है, संधि करनी पड़ती है। अब यही संधि का मामला आ गया है महासागरों की रक्षा करने के लिए। महासागर जो कि संपूर्ण पृथ्वी का दो तिहाई से भी अधिक क्षेत्र कवर करते हैं, उस क्षेत्र में बहुत सारे संसाधन मौजूद हैं। यहां तक कि हमारे खाने के लिए, यानी कि बहुत सारे लोगों के लिए जो मछली जो खाते हैं, इसी प्रकार के और सी फूड, उसके अलावा खनिज, इन सारी चीजों की उपलब्धता, बहुत सारे ऐसे चीजें वहां मिलती हैं जिससे दवाई बनती है, ऐसे जीव मिलते हैं, ऐसे पौधे मिलते हैं। तो ऐसी स्थिति में होता यह है कि जरूरी हो जाता है कि इसका संरक्षण किया जाए, महासागर का संरक्षण किया जाए, इसकी पारिस्थितिकी को बना के रखा जाए। इसके लिए जरूरी होता है कि अब एक समझौता हो, एक संधि हो, क्योंकि संधियां तो हुई हैं, लेकिन बात करें समुद्र का एक बहुत बड़ा क्षेत्र जिसे हम हाई सी कहते हैं, वह अभी भी इससे काफी दूर है, हमारे इस संधि के पहुंच में नहीं है जितनी भी संधियां अभी तक हुई हैं। तो हम विस्तार से देखेंगे आज की इस खबर को, और सबसे पहले देखते हैं कि हम इस पूरी खबर को किस तरह से कवर करेंगे। सबसे पहले जानेंगे खबर क्या है, उसके बाद में यह चर्चा में क्यों है, यानी कि अभी यह बात क्यों उठ रही है कि समुद्र के संरक्षण के लिए संधि की जानी चाहिए, और उसके बाद संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून संधि जो पहले हो चुकी है उसके बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें बताया गया है कि समुद्र क्षेत्रों को किस प्रकार से बांटा गया है, कितने क्षेत्र हैं और हर क्षेत्र की क्या अपनी एक अलग विशेषता है, क्या उसकी उपयोगिता है, किस प्रकार से कुछ अधिकार मिलते हैं और कुछ जिम्मेदारियां तय होती हैं। उसके बाद हम देखेंगे गहरे समुद्र में खनन करने से क्या तात्पर्य है, क्यों किया जा रहा है और इसके क्या नुकसान है। उसके बाद क्यों है समुद्री संसाधन महत्वपूर्ण, इन संसाधनों को हम क्यों महत्वपूर्ण समझते हैं, इसे समझना होगा। और उसके बाद जलवायु परिवर्तन का महासागरों पर असर क्या पड़ रहा है, किस प्रकार से वह जलवायु परिवर्तन इसे प्रभावित कर रहा है, महासागर पारिस्थितिकी तंत्र की रक्षा कैसे की जा सकती है, और उसके बाद क्या सच में कोई वैश्विक संधि करके हम महासागरों के विनाश को रोक सकेंगे। अंत में एक अभ्यास प्रश्न जो आपकी तैयारी को करेगा और बेहतर। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले की खबर क्या है। How to save our high seas for from overfishing pollution, यानी कि एक तो एक तरफ हमारे महासागरों में हो क्या रहा है कि overfishing हो रही है, जितना समुद्र में मछली है उनका जितना उन्हें पकड़ना चाहिए उससे ज्यादा हम उन्हें पकड़ करके उसका उपभोग कर रहे हैं, इसी को हम कहते हैं overfishing.
और यह कैसे होता है? होता यह है कि चूंकि समुद्र के किनारे वाले क्षेत्रों में जो तटीय क्षेत्र हैं वहां पर की मछलियां कहीं ज्यादा फिशिंग होने के बाद आगे की ओर लोग बढ़ते हैं और जो हाई सी एरिया है वहां पर फिशिंग करते हैं। इस वजह से धीरे धीरे पूरे समुद्र में हर तरफ overfishing की प्रॉब्लम देखी जा रही है। और कितनी है इसको आगे चल के समझेंगे। अभी देखिए फिलहाल के लिए कि चर्चा में क्यों है, तो आपको मैं बता दूं, high seas को पहले समझ लीजिए। जितना भी समुद्र क्षेत्र है पूरे पृथ्वी में, जितना भी समुद्र क्षेत्र है उसमें से 60 परसेंट क्षेत्र high seas है। high seas का मतलब एक तरह से इंटरनेशनल वाटर की तरह आप समझ लीजिए कि वह क्षेत्र जहां पर किसी भी देश का अधिकार, जिस समुद्री क्षेत्र में किसी भी देश का अधिकार नहीं है, वह high seas में आता है। और उसकी कितना है मात्रा? साठ प्रतिशत। ठीक है, अभी जो संयुक्त राष्ट्र है वह चाहता है कि इसका संरक्षण किया जाए। हालांकि संरक्षण हो रहा है, जैसे मत्स्य पालन को लेकर, नौवहन को लेकर, पर्यटन को लेकर, समुद्र संरक्षण को लेकर 20 ऐसे संगठन हैं जो लगे हुए हैं। इसके लिए पर्याप्त मैनेज करने के लिए वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन बात यह होती है कि ये बहुत सीमित क्षेत्र के लिए, क्षेत्र कितना है? समुद्र तट से 200 समुद्री मील यानी कि 370 किलोमीटर के क्षेत्र तक, किसी भी देश के समुद्र तट से 200 समुद्री मील, लेकिन उसके आगे का नहीं। तो वह क्षेत्र जो बचता है वही तो high seas है, और ये कितना है? 60 परसेंट है। इसके संरक्षण की बात कही जा रही क्योंकि अब खतरा काफी आगे तक बढ़ चुका है। तो ऐसी स्थिति में इस अंतरराष्ट्रीय जल के संरक्षण के लिए प्रयास करने होंगे और हमें देखना होगा कि किस प्रकार से इस क्षेत्र में, पहले तो लोगों ने अपने इस क्षेत्र में 200 समुद्री क्षेत्र, अनन्य आर्थिक क्षेत्र आता है, इसी को 200 नॉटिकल मील बोलते हैं, 200 नॉटिकल मील। इसका मतलब कि इस क्षेत्र तक कोई भी देश अपनी सीमा से बढ़ करके समुद्र में वहां पर संसाधनों का उपयोग कर सकता है, उसको अपने तरीके से इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन बात आती है यहां पे कि अगर इससे आगे की बात हो तो उसके लिए तो कोई अधिकार है नहीं, कोई भी जा सकता है high seas में और किसी भी प्रकार से खनन का कार्य कर सकता है, overfishing कर सकता है, तेल और गैस ड्रिलिंग कर सकता है। लेकिन ऐसा नहीं कि कितनी भी मात्रा में, इस पर भी काफी विवाद होता जा रहा है, क्योंकि I international sea bed authority ISA के द्वारा भी कुछ ऐसी चीजें यहां पर की जाती हैं जिससे व्यवस्था बनी रहे, लेकिन पर्याप्त व्यवस्था अभी आईएसए नहीं कर पाए। क्या है? इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी, और इसका काम यही है कि जो high seas एरिया है यहां पर व्यवस्था को बनाए रखा जाए जिससे कि कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति ना हो अन्य देशों के बीच में। उसमें भी बहुत सारे समस्याएं हैं, इसी वजह से संधि की जरूरत है जिससे कि सहमति सारे देशों की अच्छे से बन सके। अब संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून संधि एक बनी थी, इसके माध्यम से यह प्रयास किया गया कि जो समुद्री क्षेत्र है उसको तय किया जाए, उससे बहुत सारे देशों को अधिकार भी मिलेंगे और उसके साथ साथ में जिम्मेदारियां भी तय होंगी। अब इसके लिए हुआ यह कि यह संधि 1982 में अपनाई गई और उन्नीस सौ चौरानवे वो भी नवंबर से लागू हो गई।
ठीक है, तो दोनों में अंतर है। उन्नीस सौ पंचानवे में भारत ने भी सहमति व्यक्त कर दी अपनी। अब इसमें क्या हुआ, पाँच क्षेत्र नीचे आप देख सकते हैं जो कि आधार रेखा से शुरू होते हैं। मान लीजिए भारत के नक्शे में इस प्रकार से हम देखें, ये नीचे का प्रायद्वीपीय क्षेत्र जो है, तो इसकी यह जो सीमा है, स्थल सीमा है, उसे थोड़ी सी पास से आगे से ही एक लाइन ऐसे खींचेगी और वह आधार रेखा होगी, एक आभासी सीधी रेखा होगी, जिससे कि आगे के जितने भी यह क्षेत्र हैं उनकी दूरी को मापा जा सके। तो सबसे पहले आंतरिक जल जो होता है वह आधार रेखा के, जैसे ये आधार रेखा है तो इसके पीछे यहाँ पे क्या होगा, आंतरिक जल। उसके बाद उसके आगे का जैसे खाड़ी वगैरह इसी में आ जाता है, है ना, खाड़ी का जो क्षेत्र होता है शुरुआती क्षेत्र वो इसी में आएगा। अब प्रादेशिक सागर कितना होता है, ये टेरिटोरियल सी होता है आपका 12 नॉटिकल मील। एक नॉटिकल मील में याद रखिएगा समुद्री मील में 1.85 किलोमीटर होते हैं। तो ये हो गया कितना, 12 नॉटिकल मील। उसके बाद सन्निहित क्षेत्र ये कितना होता है, यह होता है आधार रेखा से, यह जो बेस लाइन है इस बेस लाइन से लेके 24 नॉटिकल मील तक। उसके बाद अनन्य आर्थिक क्षेत्र आता है। यह अनन्य आर्थिक क्षेत्र वही आर्थिक क्षेत्र है जिसके बारे में मैंने आपसे कहा था कि कोई भी देश वहाँ के संसाधनों का इस्तेमाल वहाँ तक कर सकता है, वहाँ तक उसकी पहुँच होती है। तो इस अनन्य आर्थिक क्षेत्र के बाद हम देखें 200 नॉटिकल मील तक तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब उसके आगे आते हैं उसके बाद किसी भी देश का कोई अधिकार कहीं पर भी मौजूद नहीं है, और इसी को हम क्या कहते हैं, high seas. और इसी high seas के संरक्षण की बात कही जा रही है। हालाँकि यहाँ पर भी संसाधनों के लेकर, अध्ययन को लेकर वहाँ पे अध्ययन किया जा सके, वहाँ पर मौजूद संसाधनों का पता लगाया जा सके, इसके लिए सहमति और जितने भी नियम बनाए जाते हैं, लिए जाते हैं, सहमति ली जाती है, गठबंधन किया जाता है, बहुत सारी चीजें वह आईएसए के माध्यम से होती हैं, वही इंटरनेशनल सीबेड एसओ अथॉरिटी। ठीक है, अब आगे की बात आती है गहरे समुद्र में यह जो एक तो overfishing हो रही है कि हम बहुत ज्यादा फिशिंग कर रहे हैं, उससे क्या पारिस्थितिकी तंत्र में बदलाव आ रहा है। दूसरी तरफ गहरे समुद्र में खनन भी किया जा रहा है। अब खनन में किसका खनन किया जा रहा है, क्योंकि स्थलीय क्षेत्र में बहुत सारे ऐसे संसाधन हैं जो कि अब बहुत कम बचे हैं, इसी वजह से लोग समुद्री क्षेत्र में आ रहे हैं। तांबा, निकल, एल्यूमिनियम, मैंगनीज, जस्ता, लिथियम, कोबाल्ट, ये सारी चीजें अब वो समुद्र क्षेत्र से पाना चाहते हैं और समुद्र का जो सी बेड है वहाँ से, समुद्र तल से प्राप्त करना चाहते हैं, गहराई में जाके वहाँ से खनन करना चाहते हैं। उसके बाद बढ़ती मांग की बात करें तो आखिर यह क्यों प्राप्त करने की कोशिश की जा रही, क्योंकि जो स्मार्टफोन है, पवन टरबाइन है, सौर पैनल है और बैटरी का उत्पादन है, ये सब कुछ के लिए जरूरत पड़ेगी इन सब चीजों की। अब बात आती है कि इसके लिए अनुबंध कौन कर सकता है, तो इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी के द्वारा अनुबंध किया जाता है और गहरे समुद्र में इसे प्राप्त करने के लिए इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी आगे की बात अपनी तरफ से रखती है कि किस प्रकार से होगा। अब आप ये देख भी सकते हैं इस प्रकार से पनडुब्बी के माध्यम से नीचे जाके होता है। गैस ड्रिलिंग का भी काम होता है, गैस निकालने का भी प्रयास किया जाता है, तेल निकालने का भी प्रयास किया जाता है। उससे भी होता है कि एक तो समुद्र का तापमान बढ़ता है, अपशिष्ट जल भी वहां पहुंचता है, जिससे कि उस तापमान के बढ़ने से भी पारिस्थितिकी तंत्र में बदलाव आता है और वह बदलाव हर स्तर पर नुकसानदायक होता है, ना सिर्फ उनके लिए भी, हमारे लिए भी, क्योंकि हमारी बहुत सारी मांग जो है वहां से पूरी हो रही है, वहां के संसाधनों से पूरी हो रही है। क्यों है समुद्री संसाधन महत्वपूर्ण? तो देखिए, पूरा समुद्री उद्योग का मूल्य कितना है? तीन ट्रिलियन डॉलर। अब यह तीन ट्रिलियन डॉलर जो है सकल घरेलू उत्पाद का पांच प्रतिशत है। किसका सकल घरेलू उत्पाद? वैश्विक, वैश्विक जीडीपी का पांच प्रतिशत। इस वजह से इसका संरक्षण जरूरी है। टिकाऊ लहर और ज्वारीय ऊर्जा, जो लहरें आती हैं जिसकी वजह से ज्वारीय ऊर्जा के माध्यम से हम बिजली प्राप्त करते हैं, उसके लिए भी संरक्षण आवश्यक है। बहुत सारी दवाओं का उत्पादन वहां से होता है, सी फूड तो मिलता ही है। दवाओं में जैसे समुद्री घोंघा को हम देख लेते हैं, समुद्री घोंघा एक होता है, क्या होता है ये? फिश ईटिंग करने वाला समुद्री घोंघा होता है, नाम होता है कोनस मैगस, और ये पेन किलर, पेन किलर बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। अब बात आती है कि जलवायु परिवर्तन का महासागरों पर क्या असर पड़ रहा है। देखिए, सबसे पहली बात जो मैंने आपसे कही कि जो 50 गुना अधिक कार्बन डाइऑक्साइड संग्रहित कर रहा है यह, जो इस पे एक फायदा हमें दिखाई देता है, अगर यह गर्म होगा तो CO2 की जो संग्रहण की इसकी क्षमता है वह कम हो जाएगी। दूसरी तरफ कोयले, तेल और गैस के जलने से वातावरण में क्या होगा, तापमान में जो वृद्धि और जो हम भी यहां पर इस्तेमाल कर रहे हैं उससे जो तापमान में वृद्धि हो रही उससे भी समुद्र की जो जल धाराएं हैं वह भी बदल रही हैं। इसकी वजह से भी पारिस्थितिकी तंत्र में समुद्र के बदलाव आएगा, उससे वहां के जीवों को नुकसान होगा, वहां के जीवों की स्थिति ऐसी हो जाएगी कि वो वहां पर जीवन नहीं प्राप्त कर पाएंगे। अब बात होती है कि महासागर पारिस्थितिक तंत्र की रक्षा कैसे की जाए। तो देखिए, रक्षा की बात करें तो सदी के अंत तक आधे से अधिक समुद्री जीव संकटग्रस्त दिखाई दे रहे हैं अभी वर्तमान की स्थिति के अनुसार। लेकिन अब जरूरी है कि जो खराब मछली पकड़ने की प्रथा है और प्रसंस्करण करने की जो प्रथा है, उसको इस नए तरीके से डेवलप कर दिया जाए कि 10 मिलियन टन मछली जो हर साल वेस्ट में चली जाती है, जो कि उपयोग में भी नहीं आती है, यानी कि इतनी मछली हमने पकड़ी और वो काम में नहीं आई, यानी कि इस प्रकार की छोटी मछलियाँ या कुछ ऐसे जीव रहते हैं जो हमारे काम के नहीं रहते हैं, लेकिन मछली पकड़ने की पुरानी प्रक्रिया के चलते, प्रथा के चलते वो पकड़ में आ जाते हैं और वेस्ट चले जाते हैं। अगर वो वेस्ट में नहीं जाते तो उससे पारिस्थितिकी तंत्र पर असर नहीं पड़ता, हम उसको बैलेंस में रख सकते थे। तो इसके लिए जरूरी है कि प्रथा को थोड़ी बेहतर किया जाए। अब बात आती है वैश्विक अपशिष्ट भी जो है, पूरी दुनिया का वैश्विक अपशिष्ट जितना भी है उसका 80% तो बिना ट्रीट हुए डायरेक्ट 80% डायरेक्ट जाता है समुद्र में। इसकी वजह से भी समुद्रों का नुकसान हो रहा है। अब बात आती है यहां पे आईएसए की। आईएसए को अपना रोल निभाना होगा, आईएसए को तय करना होगा, कुछ नए मानक बनाने होंगे जिसको सभी देश फॉलो करें, और साथ-साथ में संधि की जरूरत तो हमें दिखाई देती ही है। एक वैश्विक संधि अगर सामने आएगी, और सवाल यही है कि क्या संधि मदद करेगी, तो बिल्कुल अगर वैश्विक संधि सामने आती है, देशों की सहमति बनती है, उसे स्वीकार करते हैं, तो उसे अपनाएंगे और अपनाने के क्रम में जो समुद्री संसाधन है उसका उचित वितरण उन्हें प्राप्त हो सकेगा, उसकी गारंटी होगी वह संधि, और साथ में अधिकार तो मिलेंगे ही प्राप्त करने के संसाधनों को, दूसरी तरफ कुछ जिम्मेदारियां भी तय हो सकेंगी कि तय हो सके कि किसने क्या गड़बड़ की है और किसकी कितनी जिम्मेदारी है, किसे गड़बड़ नहीं करनी है, ये सब कुछ सही तरीके से तय हो पाएगा। तो आज का टॉपिक यहीं तक था। अब एक देखते हैं अभ्यास प्रश्न। अभ्यास प्रश्न है, आधार रेखा से कितनी दूरी तक के क्षेत्र को अनन्य आर्थिक क्षेत्र कहते हैं? आपके ऑप्शन है 12 नॉटिकल मील, 24 नॉटिकल मील, 100 नॉटिकल मील और 200 नॉटिकल मील। आप अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में देना ना भूलिएगा। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।